नमस्कार दोस्तों जैसा कि आपको पता है कि हमारा रिट के अंदर जो सिलेबस था उसको कवर करने के लिए मैंने कहा था सेंसकर्थ के मैं टोपिक डालूँगा तो उसके अंदर सबसे पहला टोपिक है जो चंद है ठीक है वह मैं डाल रहा हूं चंद टोपिक जो एकजाम के अंदर भाषा दित्य को चुन रहा है उसके लिए यह सेंसकर्थ चंद आएंगे ठीक है और भाषा पस्ट है उसके लिए चंद नहीं है ठीक है यही बात इंपोर्टन एसको ध्यान में रखते हुए तैयारी करें ठीक है अब यह देखिए भाषा दित्य के जिसने रिट लेवल टू लेवल टू के अंदर जिसने बासा सेकेंड चुनी है उसके लिए यह चंद है ठीक है नमस्कार दोस्तों मैं हूं जीए आप देख रहे हैं गुरूजी फॉर एन इंडियन एग्जाम तो चलिए सुरू करते हैं ते दोस्तों यहां पर देखे सबसे पहले आ गया संस्क्रित छंद है ठीक है देखिए इसके अंदर जो this बात दोटेए नहीं इसमें एक आगया है कि बुरूजन वडों में रस्क के रूप में एक किया जाता था ठीक है वेर्दों में किया जाता यह और जो परिमाड या संक्या युक्त होते हैं यदा सपरिणाम तक चंद शंक्या और पर अधारित होते हैं यह दो बते यह दख लेना, इसमें एक्जाम में आ सकते हैं ड़िदे रहें यह क्योषन है, इसको आपको याद रखना पड़े आपको आपको ध्यान ने रखना है, यह होते हैं अमारी पहली बात, क्योषनों को मैं एंड में वीडियो के एंड में पूचता रहूंगा हर अब एंड में पूचूझा और ये ही इसलिए पूचूझा झाल झाल कि आपका ध钊न असके अंदर कितना है इसी करण में हर भीडियो बनतर जैसे कि मैने सब्सक्राइबर और व्यू से जदा इंपोर्टेंट है आपको ज़्यादा चीज़े याद करवाना और यह देखिए मैं जो भी चीज़े बढ़ा हुआ है उसके अंदर सारे घरंटी है इनमें से क्योशन पढ़ने वाले है ठीकिना आप मतलब की क्या पेपर बनाते हो यह ऐस से नोट्सों से मिला के फिर यह चीज़े बनाई है ठीकिना आपको इसमें कुछ भी सोचने की या टैंसल लेने की जरूर नहीं है और अब देखिए आगे जो चीज़ आ रही है वह देख लेते हैं चंद के परकार क्या है ठीकिना एक तो देखिए चंद होते हैं वर्ण होत अब यहां पर यह मैंने राम लिखा था ना यहां यह दिःगि राम लिका तो इसकी महत्रा हो गई यह गुरू ठीके निया आपको मैं आपको बताऊंगा किसे गुरू क्या है ना ठीके चलिए देखिए यह चंदों के परकार जोपर करते हैं बढ़निक और मात्रीग सब्सक्राइव में पांज सम्सक्राइब अर्द सम्सक्राइब हो टीक है अब देखिए जो यह है ना यह अर्थ संवरित न में क्या होगा कि इसका फंश्ट कि इसका फंश्ट और धर जरंड पहला दूसरा तीसरा और दोटा ठीक है यह आप हमक्स है तो यह यह होगा अर्द संवरित लेखन आप इसके अंदर आप इस के अंदर यह समझा नहीं तरीक से Jeopardi आ टीक इसके नहीं समझे इसके इतने इतने इसमें होगा इसमें इतने इतने चार्ण ये यह समझ गया इसे और यंडी पहली वहाद इसे को आपको पूछंगा आपको अगर घ्यान नहीं पड़ा है तो फिर वापस वीडियो पोज किरके फिछे जाहिए ला आप वैसे ऑप्शन दिये हैं यूटूब ने ठीक है और देखिए इसके अंदर आगे क्या है एक यह जो वर्णों को गिन रहे है ना उनका एक सुत्र है ना वर्णों को गिनने में हमारे साइटा करेगा यह सुत्र यह आपने सुत्र जब साथी आठी नमीदस्वी कोई भी क् करें के तो तो सब्जेक्ट में बी आता है और हिंदी में भी आता है रहें के अंदर तो चंद नहीं थे利 flexibility के अंदर यह सुत्र आया था रहाता है ना वर्णों को गिनने कब आज आ सकती इसलिए आप थोड़ा इसको करें ठीक है में इसका और कोपरेट करें ठीक है इसके इंग्लीज जद आती नहीं लेकिन फिर थोड़ी बहुत बोल देते हैं अब इसके इंदर यह जो सुत्र है यह हमें याद रखना पड़ेगा इसके इंदर देखिए गणों क इनका बहुत मुख्यकारी होता है अब आपको पर बतायाता है गुरु गुरु अना तो वो क्या है जिद आप में यह एक मतलब होता है चोटा है आपको याद यह रखना है लेकिन छोटा है आप इसका एह ली यह होता है लुट व इसका चीन है वो ऐसा होगा ठीक है कैसा यह रहा देखे ना इसका चीन होगा यह क्योंकि यह कहां पर काम आएगा यह देखिए यहां पर काम आएगा इसका जब यूझ होगा घुझा अब ही आगे आपको पता चल जाएगा ठीक है अदेखिए यह कि है ं हे आ दिया इसको क्या बोलते इसके अंदर आ रремदर नहीं मैं और तो यह होगा है क्या याद आपने अब यहाद नहीं है इस चीज को आपकी याद आढ़ना पड़ाएंक उसी के अदर पर यह आप प्राइट तो इस चुटता गुरू है इसका मतलब यहाँ पर लुखा हुआ इसका मतलब यह उ पू की मातर आहे इसके अंतर है तो ये लगभी जाएगा ठीक नहीं इसी से आप री आ रहरा है कौन सा देखिए वाला री मतलब कि ये वाला री या रहा है तो ये भी हो गया क्या हस्वसवर देखिए मेरे इसके बारे मैं नहीं आपको याद होना चाहिए यह आगे जो यह गुरु का देखिए पहले चीन बता देता हूं यह गुरु क्या आपको सुर तो मालूम है तो देखिए इसके वाई आई-ई-ई-ई-उ-ओ मालूम नहीं है न तो वर्ण पढ़ेंगे न जब वर्ण का ग्यान पढ़ेंगे न वर्ण का अलग टोपिक आता है उसको पढ़ेंगे तब आपको बताए जाएगे इसके बार में ठीक है न आई-ई-उ-ई-ई-ई-ई-ओ क्योंकि अगर मैं यहां पर य अधे दो फिर तो बहुत ऐसा है लेकिन सहीब आतनी है ये अनके बहुत बहुत आटनी चीजें आप नहीं सीख सकते तो देखिए इसकी इंदर होता है इस मतलब संबियाक का your degree इसे डिरनों और चीज्यें आपको पतावने चाहिए ठीक है और यह देखिए आब आपको प्ता-चलना चालना जाएँ कि यह गुरु कैसे हो यह राम स्रीस सादुकम-कॉंतः-ॐंतए-। थो इसके बिश्यों कारोば स्रीस साधुकम-ध यह सारे गुरु करका यहां पर त्यूर यह स्रीस साधुकम यह राइओ यां पर यह है। आपको समझ में आगे हो गई है मैं आपको आगे क्यों सन पोचूंगा इनके बारा में ध्यान रखना है यह देख ली जो एक दो और रहे हैं आउसद ही आउसद तो यह दोनों देखिए आप देख सकते ठीक है अनुस्वार से पूरु वाला वर्ण होगा ना वो होगा गुरु आपको बता है मैंने आप भी बताया कि यह होता लगू यह होता गुरु यह होता लगू यह लगू यह गुरु यह लगू यह गुरु और ए ई उ री और लिरी क्या लिरी है न यह तो होते हैं हास्वया और दिर्ग और गुरुगर्ण किने बोलते हैं आ, बड़ा, ई, बड़ा, उ, ए, आ, आ, ओ, ये होते हैं दिर्ग या, गुरुगर्ण बोलते हैं यह आपको पता चलना चाहिए है यह रहे देख लिजे एक बार और दिखा देते हैं हमारे कुछ नहीं इसमें दिखाने पर यह आपको याद होगा है चलिए देखिए, अनुस्वार से पूरु वालवर्ण है वो गुरु कहलता है जैसे देखिए, इसके अंदर मैं आपको बताता हूँ रामम आप देखिए, यह आपको बहुत ज़रूर यह यह चीज़ समझ देखिए, आपको याद होनी चे यह चंद गड़त हो जाएंगे इनके बिना न, यह चीज़े हैं जो चंद की निव रखते हैं अचंद सीखने के लिए हमारी निव यह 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 यहां पर यह मैंने ठोका अनुस्वार ठोक दिया, आप देख रहें, उपर मैंने बिंदी लगए एक देखिए, इसके अंदर बिंदी लगते ही, क्या होगा है, यह अनुस्वार है ना आपको इसे पता है कि में के अंदर एक ही मात्र है तो यह क्या हो जाएगा हस्व या लगो बढ़न हो जाएगा या आपको पता है लेकिन इसके उपर जैसे ही अनुस्वार आया यह क्या बन गया गूरू समझा आगे यह दा कि यहां पर लिखावा है यह आपको समझना पड़ेगा याद रखना है समझना भी नहीं है याद भी रखना है इस चीज को लाश्ट तक काम आएगी यह ठीक है न विसर्ग से पूरु पूरु वाला वर्ण है वो गुरु होता है विसर्ग देखिए यह यहां पर लेकिन इसके आगे जैसे ही विसर्ग लगा यह हो गया गुरु ठीक है देखिए अगला अगयों क्या है अर्द वेंजन से पूरु वर्ण गुरु के लगता है सरवस्वती देखिए आपने अभी यहां पर गोड़ने किया यहां पर यह आपको मालूम है क्या होगा आ देखिए कभी कभि चरन पूर्ति के लिए अंतिम को भी रूं को भी गुरु मान लीया जाता है कैसे इसका में आपको अभी अगे थोड़ी देर बाद में आपको पूरा एक्दम डिटेल इस बात को ध्यान में रखना, आपको याद रखना, हर समय याद रहना चाहिए, क्योंकि देखिए आपका दिमाग फिर ऐसे चला जाएगा कि आप पो चार चलाण देखोगे और उनमें अंतिम वन जो जहां पर गुरू होना चाहिए, वहां प यहां पर लिखावा कभी कभी चरण पूर्ति के लिए अंतिम वर्ण को भी गुरु मान लिया जाता है, ठीके ना, इस बात को ध्यान रखना, आप देखिए जो सुत्र है वो आपके याद रखना ही है, क्या, मैं यहां लिखता हूँ, रटना ही पड़ेगा, अगर आपको इंदी में क्या होता है, इंदी में यहां पर आता है गा, ठीके, इससे यह बन जाता है गुरु, लेकिन इसमें क्या आया, म, देखिए आपको बताए ना, कि अर्ध वेंजन के पूरु वाला वन गुरु कहलाता है, अभी बताए थोट देर बिले, तो यह क्या अर्ध यह यह है मत ना अब हर वर्ड का जो पहले वाला वर्ड हईक्षा जन और यह मत पूछना अभी कि यह यमाता कहां से लिखा यह आपके सामने है यह माता यह यह माता इसलिए लिखा क्योंकि इसकी मात्राइं अभी आपको बताये था ना मात्रिक और वर्णिक चन्द है तो इसकी मात्राइं है यह क्या है मात्राइं यह मात्राइं है न है यह आगर अपने जब चंद आसरी चिजह आपको याद करना सब्सक्राइब ये सारी चीजह आपको याद करना बहुने यहां और यह प्रहें लिखेसे नॉस मैंने बता दिया अभी कि आपको रटना ही पड़ेगा क्या रटना ही पड़ेगा इंचे जोगो न अगर याद नहीं है तो चलिए आगे चलते हैं आगे हैं इंद्र वज्राचंद सबसे पहली बात अगर आप एक्जाम दे रहे हैं और वहां पे ओफलाइन या ओनलाइन कोई भी एक्जाम है तो सबसे पहली बात सबसे मौश्ट इंपोर्टेंट बात है कि सबसे पहले आप ये कौन सा की ये सुत्र लिख दे यमाता राज भ पूसा इंद्र वज्राचंद कों सांकतर रहे जिसके अदर या याद कर लेनी जाइए यह याद कर लानी में चाहिए स्याधि दंद्रवज्ञ यदि तउ जगव गह अब यह चीज़ आपको याद होनी चाहिए ना देखिये यह मैंने यहांप लिखाँ गभाजन तव तो यह चीज़ मैंने लिखिए यह वचन पढ़ें तो एक्दम शरल तो एक्दम ऐसे वह जाएगी आपको आखे बंद करोगे तो भी आपको याद हो जाएगी ऐसे मैं बढ़ाओंगा ठीक नहीं अभी हम पढ़ रहें इंद्र वज्राशंद श्यादी इंद्र वज्चा यदि तव जगवगा यह चीज है ठीक है इसके नदर मैंने यह लगाना भूल गया हूँ यहां पर यह वज्रा लिगवज़ा लिखना शाद इंद्र वज्चा या है थोड़ा आपको ज्यान देना थोड़ा आगЕ वह से साइगरद आम आगे उसके अंदर ठीक में आने घ्रल फटाश कुन से अभी हमने पड़े थे ना संघो लिखा एक दो ये दो वड़न हो गये तो ये ऐसे वर्ण इंदर वज्जरा के अंदर 11 तो वर्ण होने चाहिए क्या वर्ण लेकिन आपको खाली वर्ण तक ही ध्यान भी नहीं देना आप एस नहीं कि exam में अंदर वह स्लोग लिकाव है आपने पढ़ लिया कि इसके अंदर 11 है चलो इसके इंदर बज़रा कर देते हैं नहीं गुगलत हो सकता आपका इसके देख दो और चंदेज़े 11 भी होता है लेकिन आपको में सीज़े वो इसके अंदर देखे यह याद एगना तव का मतलब होता है यहाँ पर तव का मतलब होता है क्या तव का मतलब होता है तगन और जय का मतलब होता है तव का तव तो तव दो है न तो यहाँ पर तगन तगन दो हो जाएंगे ठीक न तव डबल मात्र है तो तगन तगन दो हो जाएंगे और जय का हो जाए जगन ठीक न और गुरू क्या होत कि इसकी परिबास क्या है जिस नो के परतीयक चरण में क्रमसर तगन तगन जगन गूरू से 11 विद्धर इंद्र वज्रा छंद होता है लुक्र छन्द होता है और और एक पे सिब्धुर से लौग यह प्योग है उसको सलोग ऑटेंगे और स्लोग के अंदर ज़ो जिस लाइम में भी वर्ण होंगी वो 11 होंगे कितने 11 होंगे ठीक है और ये 11 होंगे और देखे इसके अंदर तगण तगण जगण गुरू गुरू ये चीज आपको ध्यान देखे अब ये कैसे आपको आगे में उदान के माध्यम से ही समझाँगा ठीक न ये चीजे यहां प वर्ण बोलता है यह जब आप से लोग पढ़ोगे ना उसके बीचे ऐसा नहीं लिखा होगा ठीक ना आप यह से दिमाग इतना थोड़ा आपको चलाना पड़ेगा ऐसा नहीं लिखा होगा उसके अंदर वर्ण गुरू-गुरू कहलता है ना उनको वर्ण कहते एक वर्ण आपको यह कुछ आपको बताने देखने बढ़ेंगे ज्यादा ज्यादा सब्द लिखिए और उनके नीचे महात्रा लगें कि सही हो देगे अगर आप पहली बार बढ़ रहे तो ठीक है अब देखिए आचारियों की बुद्धी कि इतनी मस्त थी इतनी अच्छी थी कि उन् अपना पूरा ये इंद्र वज्रा चंद डाल दिया तो आपको बताओगा पता नहीं है आपको मुझे वालू में लेकिन अभी मैं बताओंगा ना तो आपको बता चलना चाहिए ये बहुत अची चीज है इस सुत्र को आप याद कर लोगे ना तो आपका पूरा का पूरा पूरा इंद्र वज्रा संद पूरा हो जाएगा, ठीक ना, चंद पूरा हो जाएगा, देखिए इसके अंदर, जो ये चीज है ना, इसको समझना में, यहां पे लिकावा है, शाद इंद्र वज्रा, ठीक है, आप देखिए, मैंने एक चीज आपको बताई नहीं, कि ये जो अंसान, तो देखिए, इसके अंदर, तीन-तीन के जोड़े बनेगे, अगर कोई सलोग लिकावा तो उसके अंदर आप तिन-तीन के जोड़े बना दीजिए, ठीकिना, तिन-तीन के जोड़े बनादेजिए, समझके, अवं देखिए, आपको यह लाइन है माल जीजी यह स्लो की एक लाइन है आपको एक लाइन में 11 फेले तो 11 टूंड रहे तो देखिए आपको दो तीन चीजे और बता नहीं है वो मैं यहाँ पर बता रहा हूँ आदा से है ठीकिना आदा से है तो यह इस आदा से को कभी वर्ण नहीं गिना जाता क्या वर्ण नहीं गिना जाता ठीकिना यह वर्ण की सरणी में नहीं आता तो हमारे वर्ण यहाँ से स्टाट हो रहे है एक तो आपको मेंने बताया जैसे जैसे अचिना चाएगा सब्सक्राइब लिएंड है तो इह आ डून होगए ठीक है और यह ताहाज का आपने पहले मीनने बताया था तराज का शाgi ताराज कहां से आपको बता है ताराज आया है यहां से देख लीजिए आप बार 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 बता रहा हूं मैं ताराज यहां से आया है समझ गया ना यह ताराज यहां से आया है आपने ध्यान नहीं दिया पहले ताराज यहां से ध्यान दीजिए बचाँ देखिए इसके इंद है एक नी यह जबान कैंघ और अबिए यहां पे यह तीन बन के तीन सब्राइबματα hey आप बताये को पिछे विषर को आगे वाला वन गुरू हो जाथा है। यह हो गया है। लेकिन एक चीज और बता है थी कि पिछे वाला गुरू हो ऐसा कोई जरूर है नहीं है। अगर चरण पूरती के लिए हम पिछे वाले को गुरू मान भी सकते हैं। अगर जहां पे जरूत हो कि हाँ भी यहां पे गुरू माल लेना चाहिए अगर एक विवड़ की बज़ेशा पूरा सब्द गड़त नहीं कर सकते हैं कि तो यह चीज हो गए हम देखिए इन तीन सफत को देखिए इन तीन सब्स को देखिए कि यहां पर श्याह तो इस हैका नायश्क को मतलब ही नहीं आपको पता है और या कि या किया होता है गुरु हो ना या मतलब आखे वेंजन है तो उससे पहले वाला वाला वांड जिसे कि ये ने तो आदा है और इससे पहले दी है तो ये क्या हो गया ये हो गया गुरू ठीक है ये चीज़ आप समझ गयोंगे और द्रे है तो इसके अंदर निचे रहे है तो इसका कोई मतलब नहीं है ये होगा लगू ठीक है अब आगे आप देखिए आप खुद मिले इस इन तीन सब्दों के अंतर देखिए वे है तो वे गुरू कैसे हो आप बताइए यहां पे तो देखिए यह तो खाली लगू होना चाहिए तक गुरू कैसे हो गया तो यह देखिए, आप यहां पर रे है, क्या है, रे, आदा रे है, तो यहां पर यह क्या हो जाएगा, गुरू हो जाएगा, और जा तो फैसे गुरू है ही कुद, और यह लगू हो जाएगा, ठीक है, यह इसी के अंदर देखिए, आप फिर, अब जबान देखना में, अभी आपको मैं एक पूरा एक्जाम्पल बताता हूँ जिसके चार चरण है कितने चार चरण है ये एक्जाम्पल है और इसके चार चरण है ठीक है अब इन चार चरणों को आप अपने नोट्स में खली मैंने ये जैसे ये आपको नहीं लिखना है ये सारा कुछ भी नहीं लिखना, खाली इन चारों चड़नों को लिखिए आप, ठीक है, चारों चड़नों को लिखिए, और समझे, ठीक है, फिर अगर इन चारों चड़नों में से आपको कुछ समझ में नहीं आए ना, तो मुझे बताएगा, ठीक है, ठीक है, लेकिन उससे उसके नतर रे आ जाएगा तो यह बन जैगा गुरु तो वैसे लगु है तो अब इन तीनों के अंदर देख सकते हैं वैसर तो लगु होना चाहे लेकिन नय के वज़े से यह गुरु हो गया ठीक है और या है और यह चीज़े से हमें अब देखिए आपको मैंने बताया था ना यह देखिए यहां पर वो चीज आ चुकिए वे है वो होना तो चाहिए लगू लेकिन यहां पर गुरू इसलिए है क्योंकि चरण पूरती के लिए हमने पहले भी बताया था मैंने कहा था वो लाइन आपको रटनी है याद करनी है दिमाग में रखनी है कि चरण पूरती के लिए लाश्ट वन को हमें गुरू अगर वो लगू है फिर भी हम उसको गुरू मान सकते हैं तो वेक हमने यहां पर गुरू मान लिया ठीक है इसलिए मैंने कहा था ध्यान रखना अब यह चीज आ गई यह चीज देख लिए जब इस चीज को सेम इन चीजों जैसे यह देखाना वैसे इनको आप खुद देखें खुद देखोगी ना तो पता चलेगा मैंने जैसे यह बताएं आपको यह वैसे यह है और वैसे यह है और वैसे यह आपको बताएं और फिर भी आपको इन तीनों में कुछ समझना है मुझे पूछ सकते है ठीके तो दोस्तों यह कैसा लगा वीडियो सेंस्कृट का पहला टोपिक मैं पढ़ाया मैंने और अच्छा लगा तो अब आप बताओगी या नहीं हो तो मुझे पता नहीं है लेकिन सब्सक्राइब और सेर जरूर करने ठीके थैंक यू